कोरोना वायरस से संक्रमण की आज आई चौंकाने वाली रिपोर्ट। पिछले 24 घंटे में कोविड 19 से संक्रमित लोगों का आंकड़ा हुआ चौंतीस हजार के पार। इसी के साथ देश में कोरोना संक्रमितों का कुल आंकड़ा 10 लाख के पार पहुंचा। दुनिया में यह आंकड़ा पार करने वाला तीसरा देश बना भारत। बीते 14 घंटे में ही 600 से ज्यादा लोगों की हुई मौत। भारत में कोरोना वायरस का संक्रमण रोकने के लिए कई राज्यों में lockdown किया गया है और इस वजह से कंपनियों की चिंता बढ़ गई है। वैश्विक स्तर पर अमेरिका, चीन समेत कई देशों में कोरोना संक्रमण की दूसरी लहर दिखाई देने लगी है। ऐसे में भारत में कामकाजी कर रही ज्यादातर कंपनियों का मानना है कि यदि कोविड 19 की दूसरी लहर शुरू होती है तो उनके कारोबार पर काफी बुरा असर पड़ सकता है। कोरोना वायरस से संक्रमित आंकड़े को राज्यों के हिसाब से देखें तो आप भी परेशान हो सकते हैं। महाराष्ट्र की बात करें तो यहाँ पिछले 24 घंटे में कुल 8,308 नए मामले दर्ज हुए हैं और यहाँ कुल केसों की संख्या दो लाख चौरासी हजार तक पहुँच चुकी है। तमिलनाडु की बात करें तो यहाँ पिछले 24 घंटे में 4,538 नए मामले दर्ज हुए हैं और यहाँ कुल केसों की संख्या एक लाख छप्पन हजार तक पहुँच चुकी है। दिल्ली की बात करें तो यहाँ पिछले 24 घंटे में कुल सोलह नए मामले दर्ज हुए हैं और कुल केसों की संख्या एक लाख अट्ठारह हजार तक पहुँच चुकी है। कर्नाटका की बात करें तो यहाँ पिछले 24 घंटे में तीन हजार छह सौ तिरानवे नए केस दर्ज हुए हैं और यहाँ कुल केसों की संख्या इक्यावन हजार चार सौ बाईस तक पहुँच चुकी है। आंध्र प्रदेश की बात करें तो यहाँ पिछले 24 घंटे में 2602 नए मामले दर्ज हुए हैं और यहाँ कुल केसों की संख्या अठतीस हजार चौवालीस तक पहुँच चुकी है। और पश्चिम बंगाल की बात करें तो यहाँ पिछले 24 घंटे में कुल अठारह सौ चौरानवे नए मामले दर्ज हुए हैं और यहाँ कुल मामलों की संख्या अब छत्तीस हजार एक सौ सत्रह तक पहुँच चुकी है। बिहार की बात करें तो यहाँ पिछले 24 घंटे में कुल 1825 नए मामले दर्ज हुए हैं और यहाँ कुल मामलों की संख्या अब 23,330 तक पहुँच चुकी है। ये आंकड़े उन राज्यों के हैं जहाँ बीते 24 घंटे में 1800 से ज़्यादा केस सामने आए हैं। हालांकि भारत में टेस्टिंग की बात करें तो यहाँ हर तीन दिन में 10 लाख से ज़्यादा लोगों की टेस्टिंग की जा रही है और लगभग एक लाख केस सामने आ रहे हैं। इसका मतलब ये है कि देश में अभी भी पॉजिटिव रेट 10 फीसदी बना हुआ है और अगर दूसरे देशों के हिसाब से देखें तो रोज आने वाले मामले में भारत अब सिर्फ अमेरिका से पीछे है। उम्मीद करते हैं कि कोविड 19 की वैक्सीन जल्द से जल्द निकल आए ताकि लोगों को और परेशानियों का सामना ना करना पड़े। हालांकि भारत देश में 15 अगस्त को कोवैक्सीन नामक वैक्सीन लॉन्च होने वाली है।
लेकिन देखना ये होगा कि वो कितनी सफल रहती है। India Hot Topics की रिपोर्ट।